हेलो दोस्तों, Bollywood Shorts में आपका स्वागत है। आज मैं एक South Korean comedy drama film दिखाऊंगा जिसका नाम है mister Joo the missing VIP. Taiju एक परफेक्शनिस्ट है, एकदम अपने आमिर खान जैसे, जो सब चीजें टाइम से करता है। नाश्ते के लिए एग्जैक्टली 135 कैलोरी खाता है। घर के छोटे से छोटे सामान को उसकी तय जगह पर ही रखता है। कपड़ों से छोटे छोटे निकले धागों को काट देता है ताकि वो परफेक्ट लगे। उसकी परफेक्ट होने की ये आदत उसे लाइफ में बहुत दूर ले आई है, स्पेशली उसके काम में, जहां वो एक एजेंट के रूप में काम करता है। ताइजू कोरिया की सबसे बड़ी security company top national security में काम करता है, जिसे एनआईएस के नाम से जाना जाता है। ताइजू के बारे में एक बात ये भी है कि वो सभी प्रकार के जानवरों से नफरत करता है। एक दिन लिफ्ट में वो एक आदमी और उसके पालतू पग को देखता है। जब उसका मालिक नहीं देख रहा होता है तो ताइजू जानवर को गंदा कहता है और उसकी ओर अजीब सा चेहरा बनाता है। उसका सबसे बुरा सपना तब सच हो जाता है जब कुत्ता उस पर सूसू कर देता है। पग का मालिक ताइजू के चेहरे को हाथ से रगड़ता है, जिससे पग का सूसू ताइजू के पूरे चेहरे पर फैल जाता है और पग का मालिक ताइजू से माफी मांगता है। उसी दिन काम पर ताइजू थोड़े ज्यादा गुस्से में शूटिंग की प्रैक्टिस करता है। उस दिन उसका मूड तभी ठीक होता है जब उसके कुलीग्स उसकी प्रमोशन की एडवांस में बधाई देते हैं, जो कि उसको जल्दी ही मिलने वाली है। फिर सभी को एक मीटिंग में बुलाया जाता है कंपनी के नेक्स्ट बड़े प्रोजेक्ट के बारे में डिस्कस करने के लिए। मीटिंग में ये डिस्कस होता है कि चीन से एक वीआईपी को एक इवेंट में ले जाना है और उसकी सुरक्षा करनी है। ये इवेंट चाइना और कोरिया के बीच 25 वर्षों के रिलेशन को सेलिब्रेट करने के लिए ऑर्गेनाइज किया गया है। वीआईपी को कोरिया भेजा गया है एक शांति के संकेत के रूप में। पता चलता है कि वीआईपी चीन का एक पांडा है जिसका नाम है मिंग मिंग। डायरेक्टर पूछती है कि इस प्रोजेक्ट के लिए क्या कोई सिक्योरिटी चीफ बनना चाहता है। ताइजू जानवरों से नफरत करता है, लेकिन फिर भी अपनी प्रमोशन को पक्का करने के लिए सिक्योरिटी चीफ बनने के लिए हाँ कर देता है। इवेंट के दिन मिंगमिंग के आने पर सभी एक्साइटेड हैं। ताइजू इवेंट की लोकेशन को जांचता है और इंश्योर करता है कि सब कुछ सुरक्षित है। कई सैनिक कुत्तों को भी लाया गया है ताकि जगह पूरी तरह से सेफ हो। ताइजू अपने जूनियर एजेंट क्रोनी से मिलता है, जो अभी-अभी न्यूजीलैंड की ट्रिप से लौटा है। ताइजू को इम्प्रेस करने के लिए क्रोनी उसे एक पेन दिखाता है जो आसपास की सभी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को टेम्पररी बंद कर सकता है। क्रोनी के इरादे अच्छे हैं, लेकिन वो हमेशा अपनी किस्मत के कारण सब खराब कर देता है। इसलिए ताइजू उसे किसी भी काम में टांग अड़ाने से मना कर देता है और वहीं रहने की सलाह देता है। एट लास्ट इवेंट स्टार्ट होता है और मिंगमिंग पब्लिक के सामने आती है, जिससे हर कोई खुश होता है और उसकी तस्वीरें लेता है। लेकिन तभी अचानक कुछ लोग स्मोक बम और ट्रैंक्विलाइजर के साथ इवेंट की लोकेशन पर आते हैं और स्टेज पर स्मोक बम फेंक देते हैं, जिससे भगदड़ मच जाती है। मिंगमिंग भी घबरा जाती है और इधर-उधर दौड़ती है। क्रोनी ये देखता है और उसका पीछा करने के लिए एक गाड़ी पर चढ़ जाता है।
ताइजू भी उसके पीछे दौड़ता है। वो उन्हें रोकने की कोशिश करता है, लेकिन वे एक स्मोक बम फोड़कर मिंग मिंग को वैन में डालकर भाग जाते हैं। ताइजू जैसे ही उनका पीछा करने लगता है, उसी समय क्रोनी उसे अपनी गाड़ी से मारता है। ताइजू हवा में उड़ता है और कंक्रीट पर सिर के बल गिर पड़ता है। बेहोश होने पर पहले वो देखता है कि एक गार्ड कुत्ता उसके पास आता है और उससे पूछता है कि वो इतनी सीरियस सिचुएशन में क्यों सो रहा है और वैन का पीछा करता है। जब ताइजू को होश आता है तो वो खुद को अपने घर में एक गले के पट्टे में पाता है। बाद में ये पता चलता है कि कल हुई इस घटना को एनआईएस ने मॉक ड्रिल घोषित किया है ताकि ऐसी कोई घटना रियल इवेंट में ना हो सके। ये सब इसलिए कहा गया है ताकि मिंग मिंग के किडनैप को मीडिया से छुपाया जा सके। ताइजू काम पर जाने के लिए लिफ्ट में जाता है, जहां वो फिर कल वाले पग से मिलता है और इस बार कुत्ते की बातें सुन सकता है। कुत्ता खुद से बात करते हुए कहता है कि उसे फिर से ताइजू के चेहरे पर सूसू करना है। ताइजू घबरा जाता है और ये सोचकर कि वो पागल हो रहा है। ताइजू तुरंत हेल्दी फूड और मेडिसिन लेने के लिए सुपरमार्केट भागता है, ये सोचकर कि वो बीमार है। दुकान के पेट सेक्शन में एक हैमस्टर उसे घर ले जाने के लिए ताइजू से रिक्वेस्ट करता है और यहाँ तक कि डिस्काउंट देने की भी बात करता है, जिसके बाद एक हेजहोग हैमस्टर से कंपटीशन में उतर आता है। हेजहोग ताइजू से कहता है कि वो उसे अपना पेट बना ले, ना कि हैमस्टर को। ये सब देखकर ताइजू वहां से भाग जाता है। वो काम पर जाता है और टैंक में मछलियों को खुद पर हंसते हुए सुनता है। मछलियों को ये फनी लगता है कि ताइजू कल तक प्रमोशन की उम्मीद कर रहा था और आज उसे निकाल दिया जाने वाला है। ताइजू डायरेक्टर से पूछता है कि क्या उसे कंपनी से निकाला जा रहा है, तो डायरेक्टर कहती है कि वो सबसे अच्छे एजेंटों में से एक है, इसलिए उसे खोना कंपनी के लिए बहुत बड़ा नुकसान होगा। मछलियां एक बार एम्प्लॉय के बारे में बात करती है जो टैंक में गंदगी कर रहा था और मछलियां बहुत शोर करती है। मछलियों के शोर से ताइजू इरिटेट हो जाता है और जोर से चिल्लाता है, जिससे सभी एम्प्लॉइज उसे देखते हैं। तो वो डायरेक्टर से कहता है कि वो जानवरों से बात कर सकता है। डायरेक्टर सोचती है कि ताइजू की तबीयत ठीक नहीं है और वो उसे कुछ दिनों के लिए आराम करने के लिए कहती है। उसके बाद ताइजू जू जाता है, जहां वो एक नकली मिंगमिंग को देखता है, जो कि असल में पांडा की कॉस्ट्यूम पहना क्रोनी है, जिसे वहां रखा गया है ताकि लोगों को डाउट ना हो कि असली मिंगमिंग एक्चुअली में किडनैप हो गई है। जब ताइजू और क्रोनी पीछे के कमरे में बातचीत कर रहे होते हैं, तब गलती से क्रोनी अपनी पांडा की कॉस्ट्यूम में आग लगा लेता है और उसे अस्पताल ले जाना पड़ता है। घर लौटते समय ताइजू को एक फीमेल गोरिल्ला बुलाती है। वो कहती है कि उसे पता है कि वीआईपी पांडा मिंगमिंग को कहाँ ढूंढ सकते हैं, लेकिन इसके बदले में वो एक मैगजीन मांगती है। ताइजू उसे नेशनल जियोग्राफिक की एक मैगजीन लाकर देता है, जिस पर female gorilla male celebrity gorilla की तस्वीरें देखकर खुश हो जाती है।
तो वो ताइजू को अली नाम के एक कुत्ते के बारे में बताती है, जो उस दिन ताइजू के ऊपर से कूदा था जब वो बेहोश हो गया था। उस कुत्ते ने किडनैपर्स का पीछा किया था और उनकी गंध को पहचानता है। अगर ताइजू कुत्ते को ढूंढ सकता है तो वो कुत्ता उसे मिंगमिंग के किडनैपर्स तक ले जा सकता है। उस शाम को ताइजू एक वीरान घर में जाता है, जहां वो कुत्ता दूसरे जानवरों के सामने अपनी बहादुरी की कहानियां सुना रहा होता है। ताइजू को वहां देखकर जानवर उस पर हमला कर देते हैं, क्योंकि वो एक इंसान है। ताइजू उनके लिए सॉसेज फेंकता है और सभी जानवरों का ध्यान सॉसेज खाने में लग जाता है और उसी समय वो अली को पकड़ता है और उसके साथ कार में भागता है। घर वापसी के दौरान वो कुत्ते से पांडा के किडनैपर्स के बारे में पूछता है, लेकिन अली कुछ भी बताने से इनकार कर देता है। अली मौके का फायदा उठाता है और बहुत सारा खाना मांगता है। दोनों ताइजू के साफ सुथरे अपार्टमेंट में आते हैं और अली उस जगह के चारों ओर दौड़ता है और ताइजू पीछे से सफाई करता है। अगली सुबह ताइजू जागता है और अपने अपार्टमेंट को नहीं पहचानता, क्योंकि कुत्ते ने अपार्टमेंट को पूरी तरह से गंदा कर दिया है। जब ताइजू अली को डांट रहा होता है, तभी ताइजू की बेटी सायोयान अपने दो दोस्तों के साथ वहां आती है। सायोयान की मां की डेथ बहुत पहले हो चुकी है, जिसके बाद ताइजू और उसकी बेटी की रिलेशन पहले जैसे नहीं रहे। ताइजू की नौकरी की वजह से वे एक साथ नहीं रहते, इसलिए ताइजू ने घर पर सायोयान का बर्थडे सेलिब्रेट करने के लिए उसे इनवाइट किया था। घर को खराब हालत में देखकर सायोयान को लगता है कि उसके डैड फिर से उसका बर्थडे भूल गए। ताइजू माफी मांग रहा होता है और तभी सायोयान का ध्यान अली की तरफ जाता है। सायोयान खुश होती है क्योंकि उसे लगता है कि उसके डैड का जानवरों की तरफ से डर खत्म हो गया है और उन्होंने उस कुत्ते को एडप्ट किया है। ताइजू अपनी बेटी को हर्ट नहीं करना चाहता, इसलिए वो उसे सच नहीं बताता। फिर वे पार्क में जाते हैं और कुत्ते के साथ खेलते हैं। शाम को उसके जाने के पहले ताइजू अपनी बेटी को गले लगाने की कोशिश करता है, लेकिन उसकी बेटी उसे रोक देती है। पास में पटाखे फूट रहे होते हैं, जिससे अली को सर्बिया में बिताए अपने पुराने दिनों की याद आती है और ताइजू के पूछे जाने पर वो कहता है कि उसे उस आदमी की गंध याद है जिसने मिंगमिंग का किडनैप किया था। ये वही आदमी है जिसने सर्बिया में उसके मालिक को मार डाला था। फ्लैशबैक में दिखाते हैं कि अली एक शर्मीला कुत्ता था और सिर्फ अपने मालिक, जिसका नाम सू ही था, से बात करता था। लेकिन एक दिन जब वे दुश्मन के इलाके में थे, तब एक बॉम्ब ब्लास्ट ने उसके मालिक को मार डाला था और जब अली ने बॉम्ब ब्लास्ट करने वाले पर हमला किया तो पता चला कि उसका पैर नकली है, इसलिए वो उस आदमी को रोक नहीं सका। जब मिंगमिंग का किडनैप किया गया था तब उसने फिर से उस आदमी की गंध को पहचान लिया था। ये जानने के बाद ताइजू को कुत्ते के लिए बुरा लगता है। किसी दूसरी जगह पर एक वेयर हाउस में मिंगमिंग कहता है कि उसे सिर्फ स्पेशल बांस ही खाने को दिया जाए, ना कि घटिया टहनियां। किडनैपर्स उसके लिए एक खेत से बांस लाते हैं।
अगले दिन अली ताइजू को एक बांस के खेत में ले जाता है, जहां उसे किडनैपर्स की गंध आती है। वो बांस बेचने वाले की पालतू बकरी से पूछते हैं और उनको किडनैपर्स की कार का नंबर मिलता है। और आगे research करने के बाद वे एक बड़ी बायोटेक कंपनी के मालिक को ढूंढते हैं, जिसका नाम मैनसिक है, और उसकी फोटो देखकर अली उसे मिंगमिंग के किडनैपर्स के रूप में पहचान लेता है। ताइजू को डाउट होता है, लेकिन वो अली पर भरोसा करता है। वे कंपनी के हेड ऑफिस में जाते हैं और पता चलता है कि मैनसिक एक नया प्रोजेक्ट लॉन्च करने वाला है, जिसमें वे असली पांडा के जीन्स को क्लोनिंग करके नई प्रजाति का विकास करेंगे, जिसे लोग एक पालतू जानवर के रूप में पाल सकते हैं, क्योंकि चीनी सरकार के पास दुनिया भर के पांडा के विशेष अधिकार हैं। उसने मिंग मिंग को उसके जीन का यूज करने के लिए चुराया है। ताइजू मैनसिक और उसके बॉडीगार्ड पर हमला करके उनकी गिरफ्तारी करता है। वो जल्दी ही मैनसिक को एनआईएस के हेड ऑफिस ले आता है, पर इस जल्दबाजी में गलती से अली को पीछे छोड़ देता है। एनआईएस के डायरेक्टर ने ताइजू से पूछा कि उसके पास क्या सबूत है कि मैनसिक का किडनैपिंग में हाथ है। इसका ताइजू के पास कोई जवाब नहीं। उन्हें पता चलता है कि मैनसिक न्यूयॉर्क में था जब अपहरण हुआ था। झूठे आरोप के कारण ताइजू को नौकरी से निकाल दिया जाता है। मैनसिक छूटने के बाद सीधे उन लोगों के पास जाता है जिन्हें उसने मिंगमिंग को किडनैपिंग का काम दिया था। वहां ये पता चलता है कि डिमिट्री नाम का एक आतंकवादी है जिसने मिंगमिंग का किडनैप किया था। अली, जो मैनसिक का पीछा कर रहा था, देखता है कि डिमिट्री ने मैनसिक की तरह दिखने के लिए एक मास्क पहन रखा था। डिमिट्री किडनैपिंग के काम के लिए मैनसिक से ब्लास्ट होने वाले कैप्सूल्स की मांग करता है। ये कैप्सूल किसी जानवर या इंसान को खिलाकर टाइमर ऑन किया जाए तो कैप्सूल में ब्लास्ट हो जाएगा। अली ये सब सुनने के बाद मिंगमिंग से मिलता है और उसे बचाने का वादा करता है। फिर अली ताइजू के घर वापस चला जाता है और दरवाजे की घंटी बजाता है, लेकिन ताइजू दरवाजा नहीं खोलता। वो अब कुत्तों पर विश्वास नहीं करता क्योंकि अली की वजह से उसकी नौकरी चली गई। मिलिट्री के लोग अली को वापस ले जाते हैं। जब सायोयान को पता चलता है कि उसके डैड ने अली को छोड़ दिया है तो वो दुखी हो जाती है। अपनी बेटी को दुखी देखकर ताइजू अली को बचाने का फैसला करता है। वो मिलिट्री डॉग शेल्टर में जाता है और उसे बचाता है। कुत्ते को अपने बचने पर बहुत खुशी होती है, जब तक कि ताइजू कहता नहीं कि वो उससे नफरत करता है। वो अली को जाने के लिए कहता है, लेकिन कुत्ता नहीं मानता। अंत में वो बताता है कि उसने मिंगमिंग को देखा है और ताइजू को पहाड़ियों में एक वेयर हाउस में ले जाता है। वो वहां क्रोनी से मिलते हैं क्योंकि हाइकिंग के दौरान वो खो गया था। ताइजू जानता है कि क्रोनी के वहां होने का मतलब है उसके साथ कुछ ना कुछ गलत होगा, क्योंकि क्रोनी हमेशा गड़बड़ कर देता है, इसलिए वो उससे दूर रहने की सलाह देता है। उसके बाद अली और ताइजू सावधानी से वेयर हाउस में जाकर एक इलेक्ट्रिक गन का यूज करके लगभग सभी आतंकवादियों को मारने में कामयाब हो जाते हैं और ताइजू डिमिट्री से लड़ाई करता है। डिमिट्री ताइजू को मारने वाला ही होता है, लेकिन तभी अली उसे बचा लेता है और दोनों पांडा के साथ भाग जाते हैं। वे पहाड़ी पर चढ़ते हैं और अपने पीछे कई ड्रम नीचे फेंक देते हैं ताकि किडनैपर्स उनका पीछा न कर सके। एक ड्रम में छुपा हुआ क्रोनी भी नीचे गिर जाता है। बाकी तीनों पूरी रात दौड़ते हैं और एक हाईवे पर पहुंच जाते हैं।
बाद में वो एक बस में सवार हो जाते हैं और ऐसा दिखाते हैं कि मिंगमिंग एक पांडा की कॉस्ट्यूम पहना हुआ इंसान है। घर पहुंचने पर ताइजू बेटी को बुलाता है और उसे मिंगमिंग से मिलवाता है। वो दोनों बहुत देर तक खेलते हैं। उधर वेयर हाउस में मैनसिक निराश है। मिंगमिंग के लापता होने पर वो डिमिट्री की बेइज्जती करता है। आतंकवादी उसे जबरदस्ती ब्लास्ट होने वाले कैप्सूल खिला देते हैं और उसे एक कमरे के अंदर बंद कर देते हैं। पता चलता है कि डिमिट्री का असली प्लान पांडा को कैप्सूल खिलाने और उसे वापस से उस जू को सौंपने का था, क्योंकि मिंगमिंग एक इवेंट में जाने वाला था जहां पर चीन और कोरिया के पॉलिटिशियन मिलने वाले थे। कैप्सूल का यूज करके वो पॉलिटिशियंस के साथ उस जगह को भी उड़ा देना चाहता था। डिमिट्री और बाकी आतंकवादी वेयर हाउस के बाहर होते हैं और तभी वेयर हाउस के अंदर एक ब्लास्ट होता है, जिससे ये पता चलता है कि जो कैप्सूल मैनसिक को खिलाई गई थी वो अपना काम कर गई। उधर ताइजू डायरेक्टर को अपने घर बुलाता है और उसे मिंग मिंग से मिलवाता है। उसका घर उन सभी जानवरों से भरा हुआ है जिनसे उसने अब तक बात की है। वे अंत में मिंग मिंग के लिए एक लिमोजिन कार बुलाते हैं और उसे उस इवेंट पर भेजते हैं जहां पॉलिटिशियंस मिलने वाले हैं। उस समय अली को एक अजीब गंध आती है जिसका वो पीछा करता है। उसे डिमिट्री के गुंडे पकड़कर ले जाते हैं। ताइजू और उसकी बेटी उन्हें अली को ले जाते हुए देखती है, लेकिन वो उन्हें रोक नहीं पाते। ताइजू घर पर लौटता है और तोते को अली को ढूंढने के लिए कहता है। तोता शहर के सभी बर्ड्स को अली को ढूंढने के लिए कहता है। इसी बीच डिमिट्री अली और दूसरे मिलिट्री कुत्तों को ब्लास्ट होने वाला कैप्सूल खाने के लिए मजबूर कर देता है, क्योंकि वे भी उस इवेंट पर होंगे जहां पॉलिटिशियंस आएंगे। डिमिट्री उनका यूज विस्फोट के लिए करना चाहता है। अंत में इवेंट शुरू होता है और दुनिया के नेता एक दूसरे से मिलते हैं। जब मिंगमिंग के परफॉर्मेंस का टाइम होता है तो डिमिट्री अपने फोन का ब्लास्ट का काउंटडाउन शुरू करता है। कुत्तों को छोड़ दिया जाता है, जिससे भगदड़ मच जाती है, क्योंकि दरवाजे बाहर से बंद हैं, जिसकी वजह से लोग बाहर भाग नहीं पाते। कुछ ही सेकंड बचते हैं और ताइजू क्रोनी की तरफ दौड़ता है और उसका स्पेशल पेन यूज करता है, जिससे डिमिट्री के फोन के साथ-साथ सभी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को फ्रीज कर देता है, जिसका मतलब है कि ब्लास्ट अब नहीं होगा। डिमिट्री भागने की कोशिश करता है, लेकिन अली उसका पीछा करता है और वो दोनों छत पर पहुंच जाते हैं और एक दूसरे से लड़ते हुए घायल हो जाते हैं। डिमिट्री कुत्ते को गोली मारने ही वाला होता है, लेकिन तभी ताइजू उसकी जान बचाता है, पर गोली ताइजू को लग जाती है। अगले सीन में ताइजू अस्पताल के बेड से उठता है। उसे पता चलता है कि अली भी एक जानवरों के डॉक्टर के पास है और उसकी हालत ठीक नहीं है। वो कुत्ते से मिलने के लिए दौड़ता है और उसे बेड पर मरा हुआ पाता है। ताइजू और शायोयान रोकर उसकी मृत्यु का शोक मनाते हैं, लेकिन थोड़ी देर बाद डॉक्टर कहती है कि अली अभी सिर्फ सो रहा है, मरा नहीं है। movie के लास्ट सीन में हम देखते हैं कि अली को डायरेक्टर से बहादुरी के लिए मेडल मिलता है। तो कैसी लगी आपको ये फिल्म? हमें comment सेक्शन में comment करके ज़रूर बताइए। इस तरह के और भी मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन भी ऑन कर दीजिए और हाँ, इतने प्यारे वीडियो बनाने के लिए एक लाइक तो बनता है दोस्तों। तो ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।